हेलो फ्रेंड्स मेरे नामे दुरुबल और आपका सागते मेरी यूट्यूब चैनल में दुरुबल सुनना इस तरी आज में आपको बताने जा रहा हूं यहां पे एक्वेशन दी गई है यहां पे वैलिउस दी गई है और यहां पे। पर हुमें बताना है किifieूशन सही है या नहीं अगर विडियेबल की वैल्यू यह होती है ठीक है तो अभी हम लोग फर्ष्ट कोष्ट यह सम operators की से मताइब देगा शेक्त को nécessaire फर्स सब क्या था x प्लस 3 is equal to 0 और value x is equal to 3 तो यहाँ पर हम पहले equation लिख देता है x प्लस 3 is equal to 0 ठीक है तो हम लोग पहले क्या करेंगे हम लोग इसका left hand side लिखा रेंगे LHS LHS का क्या मतलब होता है left hand side तो इस equation में left hand side कौन सी है यह है तो हम यहाँ पहले लिखेंगे x प्लस 3 अभी x की value क्या दी गई थी x की value दी गई थी 3 तो यहाँ पहले हम क्या लिखेंगे 3 प्लस 3 ठीक है तो हमारा LHS क्या जाएगा LHS जाएगा 6 अभी हम क्या करेंगे अभी हम करेंगे RHS RHS मतलब right hand side equation की right hand side equation की right hand side कौन सी है यह है तो हम RHS क्या लिखेंगे 0 लिखेंगे तो क्या आया LHS आया 6 और RHS आया 0 तो LHS is not equal to RHS तो हम यहाँ पहले क्या लिखेंगे यह equation wrong है अगर x की value हो जाएगी 3 तो यह equation नहीं आएगा तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे यहाँ पर हम 9 लिखेंगे अभी second करते है second का equation क्या है x plus 3 is equal to 0 और x की value क्या है 0 तो हम यहाँ पर second sum करते है x plus 3 is equal to 0 तो पहले ऐसे ही हम लोग करेंगे ज़र उने first sum में किया LHS पहले निकालेंगे LHS की value निकालेंगे LHS क्या है x plus 3 यह LHS होता है ठीक है so x क्या है x की value क्या है x की value है 0 तो यहाँ पर 0 plus 3 करेंगे तो क्या हो जाएगा 0 plus 3 क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा तो LHS की value क्या आ गई 3 आ गई अभी हम क्या करेंगे RHS करेंगे RHS लिखेंगे RHS right hand side equation की right hand side कौन सी है यह है तो यहां पर क्या लिखेंगे जीरो, तो जीरो हो जाएगा यहां पर, तो LHS की वैल्यू क्या है? लेफ़ जाएट की वैल्यू है 3 और RHS की वैल्यू है 0, तो LHS is not equal to RHS तो ये भी equation wrong है तो अभी यहाँ पे हम लोग लिख देंगे इसमें भी no ठीक है अभी हम लोग third sum करते है third sum करते है third sum क्या है third sum की equation फिर से कहे x plus 3 is equal to 0 तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे जहां पे लिखेंगे LHS, फिर से LHS तो LHS की value क्या है LHS क्या है x plus 3 x plus 3 और यहाँ पे x की value क्या दी गई है x की value है minus 3 ठीक है, x value minus 3 है तो यहाँ पे आप लिखेंगे minus 3 plus 3 minus 3 plus 3 क्या हो जाएगा minus 3 plus 3 हो जाएगा 0 तो हमें LHS की वैल्यू में क्या मिल गई ? LHS की वैल्यू मिल गई ? 0 अभी हम क्या लोएंगे ? RHS RHS क्या है ? Right hand side equation की right hand side में क्या है ? 0 ही है तो यहाँ पर हम क्या रिखेंगे ? 0 तो LHS और RHS दोनों की वैल्यू क्या निकल गई ? 0 So LHS is equal to RHS अभी हम यहाँ पर यह तो equation सही है तो अभी हम क्या लिख देंगे ? Yes लिख देंगे यह equation सही है इसके लिए ठीक हम अभी हम port sum करते है port sum कौन सा है ? x-7 x-7 is equal to 1 अभी हम इसके पहले सके लिख से LHS निकलेंगे ? LHS क्या है इसमे ? x-7 x-7 अभी x की value क्या है ? x की value है 7 7 x की value तो यहाँ पर 7-7 क्या हो जाएगा ? 0 हो जाएगा ठीक है और यहाँ पर इसके बाद हम RHS लिखेंगे ? LHS की value क्या मिल गई हमे ? 0 मिल गई RHS क्या है ? 1 है तो LHS is not equal to RHS LHS है 0 और RHS है 1 कैसे equal होंगे ? LHS is not equal to RHS S तो यहाँ पर हम उपर क्या लिख देंगे ? 0 लिख देंगे यह equation गलत है अभी हम 5th sum करते है 5th sum क्या है ? 5th sum है x-7 is equal to 1 फिर से x-7 is equal to 1 LHS क्या निकालेंगे ? LHS पहले निकालेंगे LHS में क्या होगा ? x-7 x की value क्या है ? x की value उस बार है ? 8 8 है तो 8-7 क्या हो जाएगा ? 1 हो जाएगा तो LHS की value क्या हो जोई ? 1 होगी अभी हम क्या निकालेंगे ? RHS निकालेंगे RHS निकालेंगे RHS क्या है ? इस equation का ? 1 है तो यह equation बिल्कुल सही है तो यह equation बिल्कुल सही है 6 वाला सम कौन सा है ? 6 वाला है 5 x 5 x is equal to 25 तो इसमें क्या करेंगे ? इसमें जैसे हम करेंगे RHS निकालेंगे RHS क्या है ? 5 x अब यहां पर x की value क्या दिगई है ? x की value दिगई है ? 0 x is equal to 0 तो यहां पर क्या हो जाएगा ? 5 into 0 क्या हो जाएगा ? अगर 0 सह हम कुछ भी number multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा ? 0 ही हो जाएगा तो आप हम क्या लिख देंगे ? 0 0 लिख देंगे ठीक है ? तो LHS की value क्या हो जाएगा ? 0 अभी हम RHS निकालेंगे RHS यहां पर given है हमें कितना है ? 25 है RHS तो आप हम 25 लिख देंगे तो क्या हो जाएगा ? LHS is not equal to RHS जिरो और 25 लिख देंगे तो LHS is not equal to RHS तो यह भी equation क्या है ? 6 वाल equation भी रॉंग है तो यहां पर हम क्या लिख देंगे ? 9 लिख देंगे अभी हम 7 वाला सम करते हैं 7 वाला सम कौन सा है ? 7 वाला है 5 X is equal to 25 5 X is equal to 25 हम पहले के जासे यह करेंगे LHS पहले निकालेंगे LHS क्या है ? 5 X है अभी यहां पर X की value क्या दिगई है ? X की value दिगई है ? 5 X की value 5 है 5 into 5 क्या हो जाएगा ? 5 into 5 क्या हो जाएगा ? 25 हो जाएगा तो LHS की value क्या आ गई ? 25 आ गई अभी हम RHS करेंगे RHS की value given है RHS क्या है ? 25 जाएगा 25 is equal to 25 So LHS value RHS की value से equal है LHS is equal to RHS जाएगा पर हम उपर क्या दिगई है ? 7th वाल equation सही है अब 8th वाल equation करते है 8th वाला sum क्या है ? 8th sum है 5 X is equal to 25 5 X is equal to 25 जाएगा पर पहले जाएगा हम करेंगे LHS is equal to 5 X है X की value क्या है ? X की value उस बार है minus 5 minus 5 है तो यहाँ पर 5 into minus 5 करेंगे और कोई भी minus वाला जो number है वो positive number से multiply होता है तो product क्या आता है ? minus में आता है minus 25 आ जाएगा ठीक है ? और यहाँ पर RHS लिखेंगे हम LHS की value मिल गई minus 25 RHS क्या है ? 25 है तो LHS is not equal to RHS because यहाँ पर यह minus 25 है minus है और यहाँ पर यह plus 25 है तो LHS is not equal to RHS ठीक है ? तो 8 वाली जो equation है वो भी wrong है यहाँ पर हम क्या लिख देंगे ? 9 लिख देंगे अभी 9 वाली equation करते है 9th 9 में क्या है ? 9 में क्या है ? 9 में है M divided by 3 M divided by 3 is equal to 2 तो यहाँ पर इसमें भी हम LHS निकालेंगे LHS तो LHS क्या हो जाएगा ? M upon 3 M की value क्या है ? M is equal to M is equal to minus 6 तो यहाँ पर minus 6 upon 3 यहाँ पर cut हो जाएगा 3 by 3 3 to 0 6 तो यहाँ पर आंसर क्या आगेगा ? minus 2 LHS की value क्या आगी ? minus 2 आगी LHS की value अभी हम RHS निकालेंगे RHS RHS कितना है ? 2 है LHS की value क्या निकली ? minus 2 लिकली और RHS क्या है ? 2 है तो LHS is not equal to RHS केक है ? तो 9 वाला sum भी हम क्या लिख देंगे ? उसमे भी हम 9 लिख देंगे 9 अभी हम 10 वाला sum करते है 10 वाला करते है 10 वाला कौन सा कहे ? M upon 3 M upon 3 is equal to 2 फिर हम LHS निकालेंगे LHS क्या है ? M upon 3 M की value यहाँ पे क्या है ? 0 ठीक है ? तो क्या हो जाएगा ? 0 upon 3 It means 0 अभी जहाँ पे RHS निकालेंगे RHS निकालेंगे ठीक है RHS क्या है ? RHS तो 2 है जहाँ पे LHS की value हमें क्या मिली ? 0 मिली RHS की value क्या है ? 2 है इस निकालेंगे RHS इस निकालेंगे इस निकालेंगे इस निकालेंगे इस निकालेंगे इस निकालेंगे इस निकालेंगे RHS निकालेंगे है